हार्ट से जुड़ी किसी भी समस्या के लिए आएं मुगधा EECP and Heart Care Center जहां होता है सत्तर प्रतिशत से सौ प्रतिशत हार्ट ब्लॉकिजस ट्रीट्मेंट विदाउट साइड इफेक्ट विद एडबांस्ट साउन्लेस पी एसके मशीन मुगधा EECP and Heart Care Center बिहाइंड माउंड कामल स्कूल अजनी स्क्वेर नाकपुर रोज मरा के असंतुली जीवन में बटी रुदय रोग की परिशान्यों की मद्दे नसर M.D. मुगधा EECP और Heart Care Center की तत्वाउधान से रुदय जागडूता शिबिर का आईजन क्या आगया जा 3D वास्कुलोग्राफिक के मात्यम से अवचार कर्टाओं के रुदय की स्थेती का जाइजाली आगया यदि आप अपने रुदय स्वास्त के बारे में चिंतित है या रुदय रोग की खत्रें में है तो कार्टोग्राफ इन निवारक स्वास्त रंडिती में एक मुल्लीवान उक्करन हो सकती है मान चित्रन निरिशन कब करे यदि आपके परिवान में रुदैरोग का इतिहास है रुदैरोग के जोखी मकारत जैसे उच्छ रक्तताप मदमेह या मोटापा या फिर आपको रुदैरोग के लक्षन है जैसे सीने में दर सास लेने में तकलिफ या ठकान है साथ ही आज रोज मरा की असंतुली जीवन में बढ़ती रुदैरोग की परिशान्यों की कारण रुदैरोग की संसाय बढ़ती चारी है जिसको केंडर में रखते वे M.D. मुगता EACP और हार्ट केर सेंटर उचित एवं कारगर उपचार मोहिया करा रहा है जहां शहर से ही नह जानकेर दि मुगता EACP हार्ट केर सेंटर के संचलग डॉक्टर सेंचिन दिभारी दी मुगता EACP हार्ट केर सेंटर प्रिवेंटर कारेलोजिस्ट 15 इसके यह विरीवक्त हुत निलंपिगरस तरस ने Selda भी मुपिश एसकित बैपास वहाँ एसक प्रिप्लापर स्टेंट के गारण वहां पे flow कितना thus फ्लों कितना पोस्ट बढ़ा मैं вот नहीं बढ़ा हूं के बाद पोछल्ब के दौर सब्सक्राइब टोंन ते एक हम इस को यह वर नौn-शूजिख जिकल इंवेस्टिगेशन इस इसन फ्रीट जिसके द्वारा हम आज ये शीविर के द्वारा हम काफी पेशन्स का वहां पे जांच कर वा रहे हैं तो आज हमने हमारे फिछले महिने के जो भी फिप्टीन ट्वेंटी पेशन्स है जिनका हमने एसीप द्वारा सफलता पुर्वक इलाज किया है उनका हम आज 3D जिरो नार्योंग इंडिक्स के साथ रिपोर्ट्स और पेशन्ट असेंट्रमेटिक हो जाते हैं जिनको प्रिवेसली चेस पेन ब्रेथलेस्नेस जो भी कंप्लेंस रहती है वो हमारे इतने सेशन्स में ही पूरी तरह के से निकल जाती है और उनका जो वेस्टोग्राफी का रिपोर्ट आता जिसकों प्याटोग्राफी भी वोलते हैं उसका भी रिपोर्स काफी हद तक अच्छा आया है वह हमको और हमारे पूरे सेंट्रल इंडिया में ऐसा ही एक होस्पिटल है जहां पे हम एसी पी द्वारा ट्रीट्मेंट करने के बाद उनको डॉक्यमेंटेट कितना को लेटर्स द्वारा इंप्रूव हुआ है यह सब हम आज के कैंप में उनको दिखाते थे साथ साथ में भी कोई जो नए पेशन्स को अगर फ्लो कम होना स्टार्ट हो गया ऐसी कोई भी टेक्निक नहीं है एंग्योग्राफी में भी हमको अगर ब्लॉक मोर्दान 20-30 अगर आता है तो हमको दिखता है लेकिन विलोथ 20 पॉसेंट का ब्लॉक हमको नहीं दिख पाता है एंग्यो या सिटी आंजो में इवन माइक्रोवेस्कुलर डिसीज रहा वो भी हमको बहुत बार पेशन्स तो असिम्टेमाटिक रहते हैं बट आंजोग्राफी रिपोर्ट नॉर्मल आता है इसका मतलब उनको हाट की डिसीज नहीं है ऐसा नहीं बोल सकते हैं उनको माइक्रोवेस्कुलर डिसीज भी हो सकता है जो मेन कॉर्नरी आर्ट्री के ब्रांचेस होते हैं जहां पर भी ब्लॉक रह सकता है और अनफॉर्शनेटली सिटी एंजो या एंजोग डिफिनेटली अगर हम वैस्कुलर ग्राफि में हम अगर माइक्रोवेस्कुलर डिसीज या मिनिमल ब्लॉक वाला अगर डिसीज मिल जाता है या आपको फ्लो इनिशेली फ्लो कम दिख रहा है तो हम नॉन सर्जिकल एसीप ट्रीटमेंट द्वारा हम आपका फ्लो इंपरू आज हमारे सेंटर पे कर रहे है बट अन्फरशनेटली ये इस वैस्कुलोग्राफिक टेस्ट अपने नाकपुर में कहीं पर भी आवेलेबल ना होने के करण हमको मंतली एक बार कैम द्वारा मुंबई से मशिन बुलाया जाता है डॉक्टर पिंग्डे हमारे हां आते हैं व जहावाईकाओ के रक्त प्रवा का त्री आयामी चित्रन प्रदान के आगया जहां मरिजों की हाला की किस्तिती एवं सुधार संबन में जाय सल्या आगया गया गौरतल है कि 3D वास्कुलोग्राफिक के मात्यम से बिना किसी इंजेक्शन से मात्र एलेक्ट्रोंस और दर्मनल अपला ही ते कैंबस तो यह एचा मदे आपन रुद्याच्या रक्त पुरोटा किती रुद्याला हतो है आपन तपस दातो और यहा तपस नीमदे कुटे इंजेक्शन कि क्युवा कैथेरे डाकल दात नहीं किकुटला ही इलेक्रिक करंड किवा एक्सरे किवा रेड अपलेला उल्गडा होतो और यहा एचा मदे आपन पुर्ची आपनी लाइफस्टाइल आपन चेंज करू शकतो काई खायाच काई पियाच नहीं है आपन तेचा मदे आइडेंटिफाई करू शकतो और त्या स्प्रमाने अरुद्याच्या पुर्ण फीजियोलोजीच्या अपन पुर्ण प्रक्रियाँ की तुलना में अधिक लाकर प्रभावी विकल्प सुरक्षित और दराने योग्या काउटोग्राफी उप्चा के प्रभावशिल्टा निगरानी समय के साथ रुदेश वास्त में परिवर्दं की निगरानी के लिए उप्योगी है यह परिशन अन्य नैदानिक परिशनों का पुरक्ष है जिससे रुदेश वास्त के लिए एक वैक्तिकर दुरुष्टिकों बनाने की दुरुष्टि से सफल है और MD मुक्ता, ECP और हार्टकेस सेंट के साथ और पहले जो मेरुकु यहां से अपने इस पंधन होस्पिटल के अंदर में माधिकर सही निमें वताया था कि आपके जो इन जो प्लेस्टिक होई है इन जो प्लेस्टिक अंदर में साट परसेंट, सत्ता परसेंट ब्लोकेश दिख रहा है आप तू बाइपास करना किसी के बोलने के उपर में यहां पर में आया हूँ मुगदा, ECP Heart Hospital में आया हूँ यहां पर 35 दिन का पूरा कोर्स किया हूँ और पंदरा इंजेक्शन के साथ में तो जो ब्लोकेश जो थे तो ब्लोकेश में से कुच-कुच जगे पर जहां पर रखत जानी रहा ता हूँ ज भी छजब जगाए करता हूँ रोल जो फटीज जगे के चेत्टेव जो जो ब्लोकेश में से चट्राजा को जो जो भी जो आए और यहां पर कि भी जो भी एं तर्श पीटल में आला वर इथला जो आ वर रखता आवर असले हैं तके तर्ट जो जो दो जो ब्लोकेश हूँ आण तेंचे शी चर्चा करदे ले। तैचा मुए मला इथा मजी हास्मत मदली ट्रीट्मेंट खूब आवड ले। आणि माजा मिस्टरा मादे माजा नौरा मादे खूब फरक जानो ओला मला की ते विवस्ति चालतात ब्रहातात वाकन नहीं कहीं ने। मनुन मी तेंचा मना पासुन खूब खूब डॉक्टर चे आभार मानते। आणि माजा विश्वा सहे कि प्रत्तेक एनारा जो पेशन्ट रहेल तो डॉक्टर चे यहा कारिया मुए खूब आणन दीत रहेल। मी अनि प्रभागर गोंगे मी जुले मदे इथे ट्रीट्मेंट गेतली। जुले 23 गेतली। आनि तयान अंतर मी एकदा पुल्धा पुन्ः पन्न अपन वस्कुलाग्राफी केली। नोम्ब्र मुझे थाते रिपोर्ट माजी संगली आली। तर आंतर माझे जे शुकर कंट्रोल होतनोती जे शुगरी कंट्रोल वाल लगली और मला जो 13 वायचा स्वास गेना करता, तो कमी जाला और एनरजी आली है। मैं माझे जॉब मंझे मी डारेक्टर है दोन कंपनेंचा और मला लोड जास्ती रहाता तरी मला आता काई लोड वाटत नहीं के लिया नंतर तर त्यामोया आज परत मी आलेला है। दोक्टर साय भांजोग माझे परत एक वाया वेस्कुलर गाफी करून गयाओ और आनके काय चेंज़ जालेया है। ते बगाओ और मला बर वाटता है। थोड़ी एनरजी वाजला सरकी वाटता है। ट्रीटमेंट नंतर कही ही त्रास नहीं है। थोड़ा सा बाहरगावी गयाला कि माझे जाउनाची वेड बदलते है। त्या मुझे थोड़ा बहुत थे एक चेंड़ी तो पूट गता सा। मला नहा मार्चला हाट टेक आलेला ह। और मेडिकल मदे भरती जालो तो त्या मदे तिथे माँ एंग्राफी के लिए त्या मदे माला 90% चे दोन ब्लोकेज निखाले और 80% चे दोन ती आनी 15% चासे बंजे 7-8 ब्लोकेज माला निखाले। तर त्यानी ओप्रेशन सजेश्ट केला ते हाट चा अनी मग मी घावर लो त्या ओप्रेशन ला काटना पिटना नहीं वामनून। आनी मग यूट्यूबर माजे मुलानी चेक केला तर त्या मदे साहिबान चा नाव आला हे डेवभारे हस्पिटेल चा आनी इसीपीओ ते विदावट अप्रेशन नी नेचरल बाइपास सर्जरी मनून। तर ते आमाला पटल आनी त्या मडे मग आमी इते आलो तर इते रहोंच उपकवशी केली आनी साहिबान विनती केली है माजी परिस्तिती नसले मुड़े मी ते उड़े पहशे दे उश्यवात नसतो तरी प्रावेट जाप करतो मी तरी साहबा नी ते एक्जेश्मेंट करून गेतला आनी मला ट्रेट्मेंट सुरू के दी आता मला 15-20 जाले 15-20 जाले तर मी त्या पेक्सवा आजी मी आलो तेवा प आयरा चड़ूने तो आनी दीर ते दोन किलमेटर परियंत सुद्धा पाई पाई चालत जातो मैंजे रडिंग करतो आनी जी चाती च दुखन होता हाता चांगल बाटते आता आनी त्या विडितर मी माला माजा मुलगा गाड़ी रानून देथ होता पन आता मी स्वता गाड क्यामरा परसन राजकुमार बहट के साथ मनीश टेमरी के रिपूर क्या है जश जट नहीं करता है रिप्धाल के टुछर को चालते है रात नेक बाग़्त कर देख प्पा देषब है कर दिए जुgg करता है